श्रेया फैशन बूटिक चानल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल बटन को हिट करें और मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को हिट करें हेलो वीवर्स वेल्कम टू मैं चानल आज के विडियो में मैं आपको इस बूग की कटिंग और स्टिचिंग सिखाऊंगी तो इसके लिए मैंने यह पीस लिया है तो इस पीस की लंबाई मैंने सवा नौ इंच लिए है यह देखिए सवा नौ इंच और इस कपड़े की चोड़ाई मैंने सवा तीन इंच लिए है तो चलिए विडिस स्टार्ट करते हैं तो यह कपड़े की सीधी साइड है तो इससे हम डबल फॉल्ट करेंगे इस तरह से और यहाँ पे सिलाई लगानी है यहाँ तक तो यहाँ मिडल का पोर्शन हमें एक से पाउंड इंच तक छोड़ देना है देखे मैंने इस तरह से यह सिलाई लगा लिए है यहां तक लगाई है मैंने सिलाई और यहां पाउन इन छोड़कर फिर से यहां पे सिलाई लगाई है अब हमें इस सिलाई को सेंटर में प्लेस करना है इस तरह से तो यह सेंटर में रहेगी सिलाई वाली लाइन अब हमें दो कोनो साइड पर सिलाई लगा लिए हैं अब हमने जो यहां एक इंच का गैप छोड़ा था वहां से हम पूरे कपड़े को पलट देंगे तो यह यहां से हम बाहर निकालेंगे पूरे कपड़े को इस तरह पलट लेना है और कोनो को अच्छी तरह से बाहर निकालेंगे और जहां हमने गैप छोड़ा था वहांनों के लिए चीज़ से हम कोनो को अच्छी तरह से बाहर निकालेंगे चारो कोनो को तो इस तरह से मैंने इसे प्रेस कर लिया है तुकड़े को और यह मैंने डोरी बनाई है चोड़ी वाली और इसे भी प्रेस कर लिया है तो इस तरह से छोटी छोटी चुननटे डालनी है हमें तो यह पीस हमने सीधी साइड पे हाथ में लिया है तो यह देखिए इस साइड क को आगे की तरफ करते हुए हमें प्लिट्स डालनी है तो इस तरफ एक ही साइज के प्लिट्स डालनी है और यह दूसरी वाली साइड भी आगे की तरफ करनी है इस तरह से अब हम इसे स्टीच कर लेगे तो यह आधा इंच तक हम स्टीच करेंगे मिडल में तो यह पूरी प्ल को तो इस तरह से हमें पट्टी को कवर कर लेना है स्टिचिंग को मिडल में तो यह अगे की साइड में मैंने कवर कर लिया है पिछे के साइड में हम इस पट्टी को स्टिच लगाएंगे तो इस तरह से एक एंड को अंदर डालती हुए दूसरे एंड को हमें मोडती हुए स्टिचिंग लगानी है बैक साइड में तो यह देखिए वो हमें इस तरह देखेगा फाइनल लुक में विवर्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो ता प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चानल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड और फैमिल के साथ यह वीडियो शेर कीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग